नमस्ते दोस्तों, ओल्ड is gold में आपका स्वागत। और आज स्वास्थ्य संबंधी चर्चा के अंदर सेक्स के लिए हम आपको आज हमने आप सबके सहयोग से, आप सबके प्यार से और आप सबकी मेहनत से एक लाख पचास हजार सब्सक्राइब बन चुके। इतने आप मेरे प्रशंसक हो गए। मुझे इस बात की इतनी खुशी है कि इस अवस्था के अंदर भी आप लोगों ने मुझे जितना सहयोग दिया उसकी कितनी तारीफ की जाए कम है। और मैं <clears throat> आप सबके स्वास्थ्य की प्रभु से कामना करता हूं कि आप शरीर शारीरिक रूप में सब तरह से बिल्कुल स्वस्थ रहें, हेल्दी रहें। और आज मैं आपको नुस्खा दे रहा हूं लिंग को लंबा और मोटा करने का। एक बात हम और कहना चाहते हैं आज के दिन, वो ये कि ये जो नुस्खा मैं दे रहा हूं, अगर इस नुस्खे से काम ना हो तो आप यहाँ आकर के और मेरे को कुछ भी कह सकते हैं, मैं सब सुन लूंगा, जो भी आप दंड देंगे मैं ले लूंगा। ये इतना मैं आपको कॉन्फिडेंस के साथ कहता हूं कि ये नुस्खा सौ परसेंट ही नहीं, एक सौ दस परसेंट कामयाब है और इसमें कोई ज़्यादा आपको नहीं करना है। ये एक लेप करने का नुस्खा मैं आपको बताता हूँ। लेप की एक बहुत ज़बरदस्त विधि वो बताता हूँ और ये आपको इक्कीस दिन करना है, सिर्फ इक्कीस दिन। अगर आप इकतीस दिन भी करें तो भी कोई नुकसान वाली इसके अंदर चीज़ नहीं, इसमें पेट में खाने की कोई चीज़ ही नहीं है। अब मैं आपका समय नहीं लेकर के और आपको ये नुस्खा इसके कंटेंट्स मैं आपको बताता हूँ, बनाने की विधि बताऊंगा और सब तरह से आपको समझाऊंगा। देखिए, ये पुराना वजन मैंने इनको ग्राम के अंदर लिया है। हाँ, अरंडी दस ग्राम, अफीम छः ग्राम, अकरकरा छः ग्राम, जायफल छः ग्राम, दालचीनी छः ग्राम, बीर बहुटी छः ग्राम, लौंग छः ग्राम। ये मैं एक बार फिर बोल देता हूँ। अरंडी दस ग्राम, अफीम छः ग्राम, अकरकरा छः ग्राम, जायफल छः ग्राम, दा, दालचीनी छः ग्राम, बीर बहुटी छः ग्राम और लौंग छः ग्राम तो ये लगभग पचास ग्राम होते हैं। ये तीन दो पाँच दो सात कंटेंट से ये कुल मिलकर के और पचास अड़तालीस ग्राम वज़न होता है। इन सबको आप जितना बारीक पीस सकते हैं और पीस करके और एक डिब्बे के अंदर आप प्लास्टिक के और कांच के उसमें रख देवें। ये आपका लेप तैयार है। ये पचास ग्राम आप इस तरह इसकी मात्रा बढ़ा करके अधिक बना करके रखें, क्योंकि हर दो दिन में बनाना भी संभव नहीं। तो ये पचास ग्राम पचास ग्राम के आपके दो पट्टियाँ होगी, यानी कि जैसे आज रात को लेप हो गया और कल रात को लेप हो गया। जब तक आप इसको फ्रिज या ठंडी जगह आप रख दें और तैयार उतना ही करें जितने 25 ग्राम ही तैयार करें और तैयार करके लेप कर लें। इस तरह आपको रोज हेडेक नहीं, एक बार ये पाउडर बना लें और इसका पेस्ट आपको गाय के दूध के अंदर बनाना है। ये बने हुए पाउडर में से अंदाज हैं आप 25 ग्राम ले लें, कोई फिक्स नहीं, 20 ग्राम भी हो सकता है, 30 ग्राम भी हो सकता है, 25 ग्राम लेके और उसका मेहंदी की तरह गाय के दूध में, फिर जैसा भी दूध मिल जाए उसका पेस्ट बना लें और रात को सोते वक्त सुपारी पे लग जाए तो कोई बात नहीं, वैसे लगने से कोई लाभ नहीं, जहाँ तक वो आगे का शिश्न या सुपारी जो है उसको छोड़ दें। बाकी पेनिस के ऊपर मेहंदी की तरह इस लेप को आप लगाएँ और नीचे अंडकोश तक लगाएँ। इस तरह रात को एक बार आपको लेप करना है, 21 से 31 दिन। और ये आजमाया हुआ नुस्खा है और ये कोई मामूली बुक से नहीं है, हम फिर नाम बता देंगे। और इसके अंदर आपको <clears throat> और समझा देते हैं, क्योंकि आप फिर मेरे को ही कमेंट्स करेंगे कि ये कैसे हैं, तो मैं पहले बता दूं। देखिए, अरंडी आप जानते हैं जिससे कैस्टर ऑयल बनता है, अरंडी इनके बीज आते हैं, दो तीन रुपए में आ जाएंगे। अफीम आप जानते हैं, देखिए दवा के अंदर तो अब वो कैसे हासिल किया जाता है आप जानें। अकरकरा को आप जानते हैं, जायफल को आप जानते हैं, दालचीनी से आप परिचित हैं, लौंग से आप परिचित हैं, सब चीज़ों से परिचित हैं। एक इसमें बीर बहुटी, बीर बहुटी कोई जड़ी या वनस्पति नहीं होती। <clears throat> हमें, हम हनुमान जी के भक्त हैं, हमें कोई इस तरह की जीव हिंसा की इजाज़त नहीं है, लेकिन जहां मानव के कल्याण का काम है तो उसके अंदर कुछ भी नहीं देखा जाता। तो बीर बहुटी कहते हैं देसी भाषा में सावन की डोकरी इस वक्त खूब हो रही है और गांवों में और रेत की जहाँ जगह है वहाँ तो यूँ मखमल की तरह बिक जाती है। एक छोटा सा कीड़ा होता है, मखमली लाल रंग का होता है, धीरे धीरे चलता है, उसे बोलते हैं बीर बहुटी। तो ये किसान लोग इन दिनों के अंदर वो खेतों में खूब होती है रेतीली जगह पे, तो उनको इकट्ठा करके और उसको छाया में सूखा करके और पंसारियों को बेच के आते हैं, जहां आराम से लोग इसको काम में लेते हैं दवाओं में और में। तो ये बीर बहुटी आपको पंसारी के यहाँ मिल जाएगी, इसका पाउडर बन जाएगा, इसमें कोई सोचने की बात नहीं है। बीर बहुटी का हम आगे और बताएंगे, इसका प्रयोग पेट में खाने का भी वो फिर बताएंगे कभी। हाँ, तो फिलहाल ये सब कंटेंट्स मैंने आपको समझा दिए, इनका लेप समझा दिया और जो ट्रिपिकल इनमें चीज़ थी बीर बहुटी, इसके लिए आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, पंसारी के मिल जाती है और जिनको ताज़ा मिल जाती है तो सूखा करके और ये कर लें आप। ये लेप आप कीजिए और इस लेप को करने के बाद पंद्रह दिन के बाद आप मेरे को कमेंट्स के अंदर लिखेंगे कि हमें फ़ायदा है या नहीं। हम विशेष करके इस लेप के ऊपर ज़्यादा ध्यान देंगे, आपकी हर शंका का समाधान करेंगे। और एक आपसे जाते जाते मैं एक गुजारिश और करूंगा कि देखिए, मेरे से जिस भी मेरे भाई को स्वास्थ्य संबंधी कोई भी सेक्स से कोई मतलब नहीं, कोई भी बीमारी संबंधी, पेट रोग संबंधी कोई भी राय लेनी, मशवरा लेना या कुछ जानना है तो मैंने दो घंटे का समय सवेरे का नियुक्त कर रखा है। सुबह छः बजे से आठ बजे आप मुझसे बात कर सकते हैं, मैं फ़ोन पे रहूँगा। और इसके अलावा आप व्हाट्सएप के अंदर मैसेज कर दीजिए, जो बात नहीं कर सकते तो मैं उनका जवाब दूंगा। और कमेंट्स में <clears throat> कमेंट्स बॉक्स में लिखेंगे तो मैं उनका आपको जवाब दूंगा। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं आपके सब तरह से काम आऊं। दोस्तों, मेरा ये वीडियो अच्छा लगे सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks.